असलाम हूँ आलेकुम मैं जुलेखा अर्पाद जुलेखास किचिन से तो चलिए आज हम बनाते हैं चिकन नर्गी सी कोफता ग्रेवी बहुत ही डिलिशिस और जबरदस्त घर पर बनती है बाजार से इनफाक्ट बहतर बनती है घर पर मैं आपको एक तोड़कर भी पीजबिक बनाते है आज की चलिए वैसे मैंने कोफता ग्रेवी भी बनाई है चिकन की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है आप महाँ चेक कर लीजेगा तो चलिए शुरू करते हैं एक चौपर के अंदर आधा किलो चिकन का कीमा डालिए कीमा यहां स्पेसिफिकली बहुत अच्छे स होना चाहिए कीमे में जादा एक प्याज मीडियम साइज की मोटा मोटा काटकर दाल दीजिए मैं दो हरी मिर्चिया दाल रहे हूं आप अपने स्वाद अनुसार तीन से चार दाल सकते हैं एक मुठ्थी फ्राइड ओनियंस याने की बिरिस्ता भी दाल दीजिए नमक स्वा चला पौडर, अला चुटै चहा चै का चमण चाट मसाला मैं 1फोट चुटै चै का चमण डाल रहे हूं 1VEN 근र अधरक लसन का पेस्ट डाल दीजिए 4 छाट टेबल स्पून यहां पर मैं बेसन डाल रहे हूं आप छाहें तो भून कर बेसन को डाल सकते है थोड़ा सा तवे प या तेल भी दाल सकते हैं, बहुत अच्छे से इसे ब्लेंड कर लीजिए ठाब कर, ये देखिए इस कदर और इसे अब ब्लेंड हो जाए तो एक बड़ी सी प्लेट में निकाल लीजिए, थोड़ा सा कोथमिर यानि के हरा धनिया बारिक काट कर दाल दीजिए और उसे भी दाल नरगी सी कुफते और बाकी के सिर्फ कोफते टाइप ही उसे शेप दे दूँगी, तो चलिए सबसे पहले एक अच्छा सा मीडियम मिक्स्चर लीजिए चिकन का, इस तरीके से हातों के अंदर बीच में रखकर फ्लाट करते जाएए, बीच में आप अंडा दाल दीजिए, ये पूरा साबत बॉइल करा हुआ, और इसे बहुत अच्छे से बंद कर दीजिए, और ये बन गया हमारा चिकन नरगी सी कुफता, तो ये बना कर आप साइट पर रख दीजिए, इसी तरीके से सारे बना लीजिए, थोड़ा सा तेल से हातों को ग्रीस कीजिए और फिर बन लिए हूँ कोफते, आप देख सकते हैं, छे प्रॉपर मेरे ये निकले हैं, मैंने छे ये अंडे बनाये थे, बॉइल किये थे, तो छे नरगी सी कोफते हैं, और दो मैंने नॉर्मल कबाब टाइप बना लिये हैं, चलिए, अब एक कड़ाई या पतिली के अंदर अच्छे फ्राइ कर ले, ये देखिए, ऐसे, और चारो होड से जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए हमारे कोफते, तो इन्हें निकाल कर, नितार कर साइट पर रख दीजिए, इसी तरीके से बैचर्ज में फ्राइ कर लीजिए, संबाल कर कीचेगा, हलके हादसे करने आपको एक इन्शालला बिल्कुल भी नहीं फूटेंगे, अब इन्हें साइट पर रख दीजिए सारो को, और ये ही सेम तेल के अंदर दो मीडियम साइज की प्यास दाल दीजिए, और इसका बिरिस्ता बना लीजिए, मतलब इसे बाहर बार चलाते हुए, फास्ट आज पर लाइट ग निकाले तो, क्योंकि फिर वो कड़वा हो जाएगा हमारा सालन, अगर हम ज़्यादा डार करी हुवी प्यास दालेंगे तो हमारे सालन के अंदर, जब लाइट गोल्डन ब्राउन हो, तभी ही निकालिएगा, क्योंकि बाहर आके वो खुद बखुद भी पकती है, अच्छा अब यही सेम कड़ाई के अंदर से मैंने तेल थोड़ा निकाल दिया, अब इसमें थोड़े से मैं गरम मसाले डाल देती हूँ, एक तेजपत्ता, तीन-चार लॉंग, तीन हारी इलाइची, साथ-आठ काली मिर्च और एक डांडी दाल चीनी की दाल दीजिए ये तेल के अ चला जाए, तो यहां पर मैंने दो मीडियम साइज की प्यास को पीस लिया, हलकासा मैंने पानी डाला था पीसनी के डाम पे और इसमें डाल दीजिए, और इसे भी फास्ट आज पर प्यास को बार बार चलाते हुए, दो-तीन मिनिट तक फास्ट आज पर फ्राइ कर ले, चल आपका स्पाइसी हो, तो कम डालिएगा, इसमें मैं अब वन फोट कप जितना पानी डाल देती हूँ, चूला मैं फास्ट आज पर कर दी हूँ, और इसे एक बार चला लीजिए, हलका उबाल आ जाते हैं, तो स्लो आज करके ढाक कर इसे दम पर पकने दीजिए, तब तक पक 200 गराम दही डाल दीजिए, नॉर्मल टेंपरेचर पर है, चूला मीडियम आज या फास्ट आज कर दीजिए, मैंने मीडियम किया है, और इसे बार बार चलाते हुए, दही डालने के बाद इसे भून लीजिए, समझे ना, इसे भी 2-3 मिनिट तक भूनना है, या तब तक भ चूच चूच चुका है, तो यहाँ पर मैं यह जो बिरिस्ता रखी थी, इसे भी मैंने पीस लिया है, थोड़ा सा और यह पीसिया हुआ बिरिस्ता दाल दीजिए, इसे एक बार मैं चला लेती हूँ, और slow आच कर लीजिए, और इसे ढख कर 2-3 मिनिट तक इसी तरीके से दम पर पकने दीजिए, यह देखिया हमारे फ्राइ करे हुए कोफते कितने बड़िया लग रहे हैं, आप हम इसे डालेंगे ग्रेवी के अंदर, चलिए, अच्छे से भून चुका है, यह आप देख सकते है तेल, बहुत अच्छे से छूच चुका है, सारी चीज़े भूना गई है, तो अब यह जो हमने साइट पर कोफते फ्राइ करे हुए रखें, यह डाल दीजी, बिसमिल लैराफानी रेम बोल कर, और इसे मीडियम आज पर 1-2 मिनिट तक फ्राइ कीजिए, थोड़ा मसाले के अंदर भी तो कोफते फ्राइ होने जाए न, तो इसे फ्राइ कर लीजिए 1-2 मिनिट तक, जब 1-2 मिनिट हो जाए, तो अब यहाँ पर ग्रेवी का यह जो है, वो आपके उपर है, आपको कम ग्रेवी चाहिए, तो आप आधा पॉना का पानी डाल लिए, मेरी तरह थोड़ हमने कुछ किया नहीं है, अब अच्छा उबाल आ जाए, तो स्लो आच करके इसे धाकर तक करीबन 15-16 मिनिट, तक दंपर पक ने दीजिए, सुदार, हमारा यह जो कोफते है, यह प्रॉपरली गले नहीं है, हमने हलका उसे फ्राइ कर लिया है, तो अभी 15 मिनिट में अच्छे से कोफते पक चुके है, अब यहां पर मैं आदा चुरे से एका चमच गरम मसाला पॉडर दाल दीजिए, एक बार चला लीजिए और चूले को कर दीजिए, बन तो यह बन गया हमारा बढ़िया सा नजीज डिलिशिस चिकिन कोफता, यानि कि नरगी सी कोफता करी, वादी मज़ेदार और जटपर बनता है, आप इसे सबसे पहले तो प्याले में निकाल लीजिए और गरमा गरम सर्फ कीजिए, यह दिखिए मैं एक आपको तोड़के भी दिखा देती हूँ, क्या बढ़िया सूरत भी कितने दिखरे हैं और बहुत सॉफ्ट भी है, हाँ, थोड़ी से मैं सर्विंग की टाइम पे कोथ मेर यानि के हरा धनिया दाल देती हूँ, आप इसे रोटी, पराथा, फुलका, बटर नाट किसी के भी साथ सर्फ कर रहें, वैसे इन में से कुछ की रेसिपी लिंग्स आपनों के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप महा चेक कर लीजिएगा, वैसे रेसिपी में हरी मिर्चियां और लाल मिर्ची का पाउडर अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, स्पाइस अपने हिसाब से डालिएगा, मैं आपको देखिए, बता देती हूँ, तोड़कर भी यहाँ पर फिर से, कितनी आसानी से टूड़के आप देख सकते हैं, तो बहुती सॉफ्ट और बहुती डिलिशिस है, और खाने में तो इतना लाजवाब है ना कि आप उंगलियां चाटते रजाओगा, आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट है है, माशालला, तो जरूर बनाएगे का, आपको अच्छी लगेगी यह रेसिपी तो हैना मज़ेतार रेसिपी अच्की है, अगर यह रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमें सेक्षिन में जरू शेर कीचेगा, मुझे आपकी कमें पढ़ने बहुत अच्छी लगे, तो लाइक कीचे इस वाले वीजियो को, उससे साथ अच्छी लगे तो अपने फैबली और फ